हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आदित्य और आप देख रहे हो learning experience with A K Oberoi और आप सबका एक बार फिर से स्वागत है part 2 में Leela's Friend by RK NARAYAN। और जिन्होंने पहला पार्ट नहीं देखा है तो बच्चों पहला पार्ट जाकर देख लो, पहला पार्ट नहीं देखोगे तो सेकंड पार्ट कुछ नहीं समझ में आएगा। तो ये लिंक ऊपर में आपको दिख रही होगी, आई बटन में, डिस्क्रिप्शन में, कहीं भी जाओ ढूंढो, वीडियो सर्च करो, प्लेलिस्ट में जाओ, आपको वीडियो मिल जाएगी। पहला वीडियो देख लो और ये वीडियो तभी देखना, वरना कि कुछ नहीं समझ में आएगा। और अगर आप पढ़ के रखे होगे तो अच्छी बात है, आप ये वीडियो यहाँ से कंटिन्यू कर सकते हो। तो हमने अब तक बात किया था कि इस तरह से बॉन्डिंग हो चुकी थी लीला और सीधा में, और वो किस तरह से वहाँ पे नौकरी कर रहा था और क्या-क्या करता था। लेकिन अब इस वीडियो में जानेंगे कि अब तक तो सब सिचुएशन सही था, लेकिन अब जो क्या-क्या परिवर्तन आए जो सीधा के लाइफ में, लीला के लाइफ में, ये हम जानेंगे। तो one evening he went out to buy sugar and Leela went with him. When they came home, Leela's mother noticed that a gold chain Leela had been wearing was missing. तो एक शाम क्या हुआ कि ही यानी कि यहाँ पे सीधा की बात की गई है, वो गया शुगर लाने, buy sugar, and Leela went with him, और लीला भी उसके साथ गई थी। So when they came home, जब वो वापस आए, Leela's mother noticed that a gold chain Leela had been wearing was missing. एक सोने की चेन थी लीला के गले में, वो मिसिंग थी। यानी कि लीला और सीधा दोनों गए चीनी खरीदने, और वहाँ से आते वक्त जब वो घर पहुँचे तो लीला की मम्मी ने देखा कि लीला के गले पे चेन नहीं थी, वो जो सोने की चेन थी वो गायब थी। Where is your chain? Leela looked into her shirt, searched and said, I don't know. Her mother gave her a slap and said, How many times have I told you to take it off and put it in the box? तो लीला की मदर ने उसे पूछा कि कहाँ रखा तुमने इसे? तो लीला बोलती है कि ढूंढती है पहले शर्ट में, फिर उसे नहीं मिलता तो बोलती पता नहीं। तो उसकी मम्मी खींच के एक थप्पड़ मारती है उसे और उसे बताती है कि मैंने तुम्हें कितने बार कहा है कि इसे सही से रखा करो, इसे बॉक्स में रख दिया करो। उसके बाद उसकी मम्मी क्या करती है सुनिए। सीधा सीधा, she shouted a moment later. As Sida came in, Leela's mother threw a glance at him and thought the fellow already looked queer. She asked him about the chain. His throat went dry. He blinked and answered that he don't know. तो लीला की मम्मी ने ये पूछा सीधा से कि तुमने क्या वो चेन देखा है, क्योंकि उसे देखकर लग रहा था कि वो जो बंदा है सीधा वो ऐसे ही घबराया हुआ दिख रहा था लीला की मम्मी को। क्वेर यानी घबराया हुआ, अनयूजुअल, ओके। तो उसके बाद उसने पूछा कि चेन के बारे में कुछ पूछताछ की, तो जो सीडा था उसका गला सूख चुका था, ऐसा लग रहा था, और वो पलक झपकाया और बोला कि मुझे नहीं पता। She mentioned the police and shouted at him. उसने बताया कि तुम नहीं बताओगे तो मैं पुलिस को बता दूंगी। She had to go back into the kitchen for a moment because she had left something in the oven. और फिर लीला की मम्मी जाती है किचन में कुछ काम से, और जब वहाँ से आती है, क्योंकि वो ओवन में कुछ चढ़ा कर रखती है तो इसलिए वो वहाँ से जब आती है, Leela followed her whining give me some sugar. अच्छा, तो लीला भी उसके पीछे पीछे जाती है और कहती है मम्मी मुझे भी थोड़ा चीनी दो। Mother I am hungry. When they came out and called Sida Sida, there was no answer. Sida has vanished into the night. तो वो लोग जब किचन में गए, फिर ऐसा ऐसा हुआ, और उसके बाद जब वहाँ से निकले वो लोग तो देखा कि जब उन्होंने आवाज़ पुकारा, उसकी मम्मी ने आवाज़ लगाया कि सीडा सीडा, तो क्या हुआ कि सीडा तो गायब है, सीडा तो भाग चुका है। ठीक है, सीडा क्या हुआ कि वैनिश हो गया अंधेरी रात में। Mister Shiva Shankar came home an hour later, और एक घंटे बाद उसके पिताजी आ गए लीला के। Grew very excited over all this, went to police station and lodged a complaint. तो जब वो घर आए, जब उसे पता चला कि ऐसा ऐसा बात है, सीधा ने उसका सोना का चेन चोरी किया है, तो उसके पापा एकदम एक्साइटेड हो गए और चलो चलो पुलिस पे रिपोर्ट करते हैं, ऐसे करके पुलिस में वो एक कंप्लेन फाइल करके आ गए। After her meal Leela refuse to go to bed, और खाना खाने के बाद आ, लीला सोने नहीं जा रही थी। ठीक है, I won't sleep unless Sida comes and tells me stories, I don't like you mother. तो उसके बाद क्या हुआ कि वो बोलती है जब तक सीडा मेरे को आगे कहानी नहीं सुनाएगा तब तक मैं सोने नहीं जाऊंगी। Mother I don't like you mother, तो बोलते मुझे आप पसंद नहीं हो मम्मा। You are always abusing and worrying Sida, why are you so rough. आप हमेशा सीडा को चिल्लाती हो, आप इतना रफ क्यों हो। But he has taken away your chain. तो उसकी मम्मी कहती है कि बेटा वो तुम्हारा चेन चुरा कर ले गया है। Let him, I doesn't matter, it doesn't matter, tell me a story. ठीक है ले जाने दो, मुझे कहानी सुनाओ, मेरे को फ़र्क नहीं पड़ता। स्लीप स्लीप सेड मदर, सो जा सो जा।
Attempting to make her lie down on her lap, और उसे अपने गोद में सुला लिया, पैरों के ऊपर रख के उसे नींद कर, नींद दिलवा दी उसकी मम्मी ने लीला को। फिर भी लीला को नींद नहीं आ रही थी। लीला यही कह रही थी, tell me a story mother. Leela said. It was utterly impossible for her mother to think a short story now. और उसकी मम्मी के लिए बहुत इम्पॉसिबल सा था, क्योंकि उसकी मम्मी का ये ऐसा हैबिचुएटेड थी नहीं उसकी मम्मी सबसे, तो उसकी मम्मी को समझ में नहीं आ रहा था एक अचानक से अभी क्या कहानी सुनाऊँ मैं। हर माइंड वॉज डिस्टर्ब्ड, ऐसे ही उसका माइंड डिस्टर्ब है ये सोने को चेन को लेकर, और उसे अच्छा नहीं लग रहा था कि अब क्या कहानी सुनाऊँ मैं। The thought of Sida made her panicky, और सीडा का जो ये ख्याल आ रहा था बार बार में कि सीडा ने चेन चुरा लिया है, ये चेन सोने का था, हाँ, तो ये सब उसे और पैनिक कर दे रहा था और मतलब उसकी मम्मी को और टेंशन में ले आ रहा था और डिस्टर्ब कर रहा था। ठीक है। The fellow with his knowledge of the household might come in at night and loot. और ये भी डर था कि ये जो नौकर का जो ये नाटक किया था हाउस होल्ड का, ये जो बुद्धि है ये अब इसे पता है कैसे घर पे आना है कैसे जाना है, तो ये शायद रात में भी आके चोरी कर सकता है। She shuddered to think what a villain she had been harbouring all these days. It was God's mercy that he hadn't killed the child for the chain. और उसे ये समझ में आया कि अरे बाप रे बाप, कैसा चोर को मैंने अपने घर पे रखा था, कैसा विलन को रखा था अपने घर पे। हाँ, अच्छा हुआ कि इसने मेरी बच्ची को मार के चेन नहीं चुराया, भगवान की कृपा है जो मेरी बच्ची बच गई। Sleep Leela sleep, she cajoled, can't you tell the story of elephant, Leela asked. तो उसकी मम्मी बोलती है सो जा बेटी सो जा, थोड़ा घबराया होके बोलती है सो जा। मम्मी आप मुझे एलिफेंट की कहानी नहीं सुनाओगी? No. Leela made a noise of deprecation and asked, why should not Sida sit in our chair mother? और उसके मम्मी ने कहा नहीं। तो फिर लीला ने आवाज़ किया और अपने मम्मी से कहा कि मम्मी सीडा हमारे साथ चेयर पे क्यों नहीं बैठता है? Mother didn't answer the question. Leela said a moment later, Sida is gone because he wouldn't be allowed to sleep inside the house just as we do. तो उसकी मम्मी ने कुछ जवाब नहीं दिया। तो फिर लीला ने कहा कि सीडा क्यों चला गया आपको पता है? क्योंकि आप हमारे साथ उसे सोने नहीं देते थे, आप हम आप उसे अलाउ नहीं करते थे हमारे साथ सोने के लिए।
ठीक है, Sida is gone because he wouldn't be allowed to sleep inside the house. वो घर के अंदर सोने के अलाउड नहीं था, इसलिए आप उसे बाहर सोने देते थे, इसलिए वो गुस्सा होके चला गया होगा। Why should he always be made to sleep outside the house? वो हमेशा घर के बाहर ही क्यों सोता था? I think he is angry with us mother. मुझे लगता है वो हम सबसे गुस्सा है। By the time Shiva Shankar return, और उसी टाइम शिवा शंकर वापस आते हैं, Leela had fallen asleep. He said what a risk we took in engaging that fellow. It seems he is an old criminal. He has been in jail half a dozen times for stealing jewelry from children. From the description I gave, the inspector was able to identify him in a moment. Where is he now? Asked the wife. तो फिर कुछ देर बाद लीला सो गई, उसके पिता आए और वो बोले कि वो मैंने इंस्पेक्टर साहब से बात की है, हमने बहुत बड़ा रिस्क ले लिया था। वो इंस्पेक्टर साहब ने कहा है कि वो बहुत ही पुराना क्रिमिनल है और हाफ अ डजन टाइम मतलब छः बार, हाफ अ डजन मतलब छः बार वो जेल से आ चुका है ये चोर, चोरी चकारी के कारण, ज्वेलरी चोरी करने के कारण बच्चों से। तो उसकी वाइफ ने पूछा कि वेयर इज़ ही नाउ, अब वो अभी कहाँ है? तो उसके हस्बैंड ने कहा, शिवशंकर ने कहा, the police knows his haunts, police को उसके सारे अड्डों का पता है। They will pick him up very soon, और वो उसे जल्दी पकड़ कर ले आएंगे, चिंता मत करो, don't worry. The inspector was furious that I didn't consult him before employing him. Inspector साहब ने कहा कि मैंने उसे पूछ के क्यों नौकरी पे नहीं रखा, अगली बार किसी को भी नौकरी पे रखो तो मेरे से पूछ लेना। Four days later, just as father was coming home from the office, the police inspector and a constable bought, brought in Sida. अच्छा, तो जब आ, उसके पिता रिटर्न कर रहे थे तब चार दिन बाद आ, क्या हुआ कि जो पुलिस इंस्पेक्टर है और कांस्टेबल है, सीडा को ढूंढ कर पकड़ कर लेकर आ चुका था। Sida stood with bowed head, और सीडा मुंडी नीचे करके खड़ा हुआ था। Leela was overjoyed. Sida, Sida, she cried and ran down the steps to meet him. और उसने चिल्लाया सीडा सीडा करके और उसके पास चली गई। लीला बहुत खुशी खुश हो चुकी थी और चल गई उसके पास, सीडा के पास देखकर, सीडा को देखकर उसकी खुशी जाग उठी थी। ठीक है। Don't go near him, the inspector said, stopping her. Why not? तो डोंट गो नियर हिम, ऐसा इंस्पेक्टर ने कहा, मत जाओ मत जाओ उसके पास मत जाओ। इंस्पेक्टर ने उसे रोका। Why not? He is a thief, he has taken away your gold chain.
क्यों नहीं जाओ इंस्पेक्टर, ऐसा लीला ने कहा, क्योंकि छोटी बच्ची थी। तो उसने इंस्पेक्टर साहब ने कहा कि देखो बच्चों, बच्ची, ये एक चोर है, he is a thief, he has taken away your gold chain, और ये तुम्हारा गोल्ड चेन चुरा चुका है। Let him, I will have a new chain. ठीक है, चुरा लेने दो, मैं एक नया खरीद लूँगी। Leela said, and all of them laughed. And then Mister Shiv Shankar spoke to Sita, और सब हंसने लगे। और फिर मिस्टर शिव शंकर बात किए सीडा से, और उसकी वाइफ ने भी उससे बात की, ठीक है। तो ट्रेचरी का मतलब होता है बिट्रेयल करना, यानी कि बेइज्जत करना, ठीक है। Then asked him where he put the chain. तो उसके बाद उन्होंने ये पूछा कि सीडा तुमने चेन कहाँ रखी है? सीडा ने कहा I have not taken it, Sita said feebly. Sita ने चुपचाप होकर कहा कि साहब मैंने चेन नहीं चुराया, मासूम तरीके से। लुकिंग एट द ग्राउंड, और वो नीचे देख रहा था, शर्मिंदा था। Why did you run away without telling us, तो तुम भागे क्यों थे? लीला की माँ ने पूछा। There was no answer, तो उसके पास कोई आंसर नहीं था। Leela's फेस बिकम रेड, और लीला गुस्सा हो रही थी, मुंह लाल हो गया था गुस्से से उसका। ओ policeman, leave him alone, I want to play with him. अरे ओ पुलिस वाले, इसे छोड़ दो, मेरे को खेलना है इसके साथ। My dear child, said the police inspector, he is a thief, let him be, Leela replied haughtily. तो पुलिस वालों ने कहा कि बेटा समझो ये एक चोर है। तो लीला कहा, लीला ने कहा होने दो, गुस्से में कहा। तो what a devil you must be to steal a thing from such a innocent child, remark the inspector. Inspector साहब ने सीडा को कहा कि इतने मासूम बच्ची से तुमने चोरी कर ली, कैसे डेविल हो, ठीक है, कितने पापी इंसान हो। Even now it is not too late, return it. अभी भी देर नहीं हुई है, रिटर्न कर दो। I will let you go provided you promise not to do such thing such a thing again. तो मैं तुम्हें जाने दूंगा और तुम मुझसे प्रॉमिस करना कि ऐसा दोबारा नहीं करोगे। Leela's father and mother too joined in the appeal. और लीला की आ, मम्मी और उसके पापा दोनों इस बात से सहमत थे। Leela felt disgusted with the whole business and said, Leela को गुस्सा आ रहा था, ठीक है, तो लीव हिम अलोन, लीला ने कहा उसे छोड़ दो। He hasn't taken the chain, और उसने कहा कि सीडा ने चोरी नहीं की है। You are not at all a reliable prosecution witness. तो पुलिस वालों ने कहा कि देखो बच्चे, तुम्हारी गवाही तो हम नहीं सुन सकते ना, तुम तो अभी बहुत छोटी हो, तुम्हारी बात हम नहीं मान सकते। My child observed the police inspector humorously. तो पुलिस वालों ने कहा कि देखो हम तुम्हारी गवाही नहीं ले सकते, तुम बहुत अभी छोटी हो।
No, he hasn't taken it, Leela screamed. नहीं नहीं, इसने नहीं चुराया है, लीला ने चिल्लाया। Her father said, baby, if you don't behave I will be very angry with you. तो उसके बाद उसके पापा ने कहा कि देखो बच्चे, अगर तुम मेरी बात नहीं सुनोगी, सही से बिहेव नहीं करोगी तो मेरे को बहुत गुस्सा आ जाएगा। और half an hour later the inspector said to the constable, take him to the station, I think I shall have to sit with him tonight. तो पुलिस ने कहा कांस्टेबल से, चलो इसे ले चलो पुलिस स्टेशन। और लीला के घर पे कहा कि आज शायद इसे लेकर बैठना पड़ेगा। The constable took Sida by the hand and turn to go. और उसे पकड़कर जैसे ही वो ले जा रहा था, Leela ran behind them crying. और लीला दौड़ के रोते रोते जाती है। Don't take him, leave him here, leave him here, उसे मत ले जाओ, उसे छोड़ दो, उसे छोड़ दो। She clung to Sida's hand, और उसके हाथ को पकड़ लेती है। He looked her at he looked at her mutely, और वो उसे चुपचाप देखता रहता है, लाइक एन एनिमल, एक एनिमल जैसा चुपचाप। Mister Shivashankar cried carried Leela back into the house, और मिस्टर शिवाशंकर जो है वो अपनी बच्ची को उठाते हैं और फिर उसके घर के तरफ ले जाते हैं। लीला वॉज इन टीयर्स, और लीला के आँखों आँख भर आए थे, रो रही थी। Every day when Mister Shivashankar came home he was asked by his wife, जब वो घर आते थे तो उसकी वाइफ पूछती थी, ठीक है, कि any news of the jewel, कुछ खबर मिली सीधा की, चेन की। And by his daughter, where is Sida, उसकी वाइफ उसकी बेटी पूछती थी कि सीडा कहाँ है, माँ पूछती थी ज्वेलरी कहाँ है, बेटी पूछती थी सीडा कहाँ है। और पिता के पास एक ही जवाब होता था कि they still have him in the lockup, वो पुलिस वाले अभी भी उसे पकड़ कर रखे हैं। Though he is very stubborn and won't say anything about the jewel, और वो बहुत ही ढीठ हो चुका है ये सब कर करके, तो उसे कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा है, जितनी भी पुलिस कोशिश कर रही है तो वो कुछ बता ही नहीं रहा है, ऐसा मिस्टर शिवाशंकर ने कहा। Bah, what a rough fellow he must be, said his wife with a shiver. और उसकी वाइफ ने कहा कि वाह, कैसा इंसान है, कैसा पापी इंसान है, आ, कुछ बोलता ही नहीं है। तो उसकी वाइफ ने शिवर ही कहा, मतलब शिवर होकर कहा, यानी कि गुस्से में टेटिया कर ऐसे कहा। Oh these fellows who have been in jail once or twice lose all fear. उसके पिता ने कहा कि ऐसे लोग जो जेल में रहते हैं ना, ये अपना डर खो बैठते हैं। Nothing can make them confess, और वो लोग कुछ कन्फेस ही नहीं करते हैं। A few days later, putting her hand into the termite pot, In the kitchen Leela's mother picked up the chain. और कुछ दिनों बाद लीला की माँ जब टर्माइट पॉट यानी कि अचार के पॉट में हाथ देती है किचन में, तो उसे उसकी Leela's mother picked up the chain, तो उसे वो चेन मिल जाता है, ठीक है। अचार के बयाम में जब हाथ देती है तो उसे वो चेन मिल जाता है। She took it to the tap and washed off the coating of termite on it, और वो उसे साफ़ करती है, ठीक है, धो देती है। It was unmistakably Leela's chain, और ये लीला की वही गुम हुई चेन है। When it was shown to her, Leela said give it here, I want to wear the chain. तो जैसे ही वो लीला को दिखाती, लीला ये क्या है, तुम्हारी चेन इसमें कैसे आई? तो लीला कहती है कि ये मुझे दो, मैं पहनूंगी। How did it get into the termite pot, mother asked. तो वहाँ पूछती है कि लीला ये उसमें कैसे गई? तो लीला समहाउ रिप्लाइड लीला, लीला के चली गई होगी। तो उसकी मम्मी ने पूछा did you put it in, तो क्या तुमने रखी थी? तो लीला ने कहा हाँ मैंने रखी थी। तो उसकी मम्मी ने कहा कब? Long ago the other day, why didn't you say so before, I don't know said Leela. तो लीला ने कहा कि बहुत दिनों पहले रखी थी। तो उसकी मम्मी ने पूछा बताया क्यों नहीं मुझे पहले? तो लीला कहती है कि मुझे याद नहीं था। When father came home and was told, he said the child must not have any chain hereafter. तो उसके पिता को जब ये सब पता चला घर आने के बाद, तो उसने कहा कि अब बच्चों को ये चेन नहीं देना, चेन वेन बच्चों को नहीं पहनाना। Didn't I tell you that I saw her carrying it in her hand once or twice. तो उसके पापा ने कहा कि देखा मैंने कहा था ना कि लीला ही ने कुछ किया होगा, मैंने देखा था इसके हाथों में चेन दो तीन बार। देखो अब पुलिस केस भी कर दिया है और यहाँ पे कह रहा है कि हाँ मेरी बेटी का ही गलती है, मैंने कहा था ना, ऐसे होते हैं कुछ लोग। So she must have dropped it into the pot some time, ज़रूर उसने ड्रॉप कर दिया होगा, गिरा दिया होगा कभी ना कभी, किसी न किसी दिन। And all this bother on account of her. What about Sida, asked mother. तो अब सीडा का क्या? तो उसकी मम्मी पूछती है I will tell the inspector tomorrow, in any case we couldn't have kept a criminal like him in the house. तो मैं इंस्पेक्टर साहब से बात करूँगा कल। खैर फिर भी सीडा जैसे चोर को हम अपने घर में तो नहीं रख सकते। ऐसा कहकर ये स्टोरी ख़त्म हो गई। तो दोस्तों अगर आपको चैप्टर का एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो, ये स्लाइड्स अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों में शेयर करना और कमेंट करना कि अगली वीडियो कौन सी हो। चलिए मिलते हैं, बाय बाय।